अससलाम अलेकुम मैं वेरी गुड़ा आफ्रों फ्रेंड्स से फ्रेंड्स का लोकम करता हूँ आपके यूट्यूब चैनल मिकमनिक गुरू पर फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जैप पे यूनो कॉइन के बारे प्राइस बिलकुछ फ्लक्शुएशन मोशन में और इंट्रेशन रेट को देखेंगे साथ में हम कॉइन मार्केट के आपका एवलेशन करेंगे और बिटकॉइन के ओपर टेक्निकल अनलेसिस करने वाले हैं प्लस में लास्ट में आपको बता हुआ कि आप बहुत से इंडियन यूजर से हमारे जो भी हमारे इंडियन की यूजर से जो बिटकॉण में लेकर थोड़ काफी गबरा रहे तो उनके लिए कुछ में नियूस अपडेट दूँगा जो कि सुनके शायद थोड़ी बहुत कर देए . नोटीकिन को मिल ठॉट प्लेशिक पर आपको फ्री में टेखनीकल आन्लिस का कोड प्लेश्पर जाकर या बार बेसिक intermediate or advanced level को देख सकते हो गाइस एक चीज याद रखिए इन फूचर अगर क्रिप्टो कंदिसी बैंड भी हो जाता है सकते हैं इसलिए मैं इतनी मैंनत करके टेकनिक एलेस को कोर्स आपके लिए आपको दुबारा जॉप करना है यह और इंकम कन्टिनियू करना है तो जिसके सको सीखना है भाई सीख लो वनना फिर अगर बिट कॉन अच्छे तरह से बैन हो जाए तो फिर आप सोचो आपको दुबारा जॉब करना है यह और इंकम कंटीरियू करना है सो गाई स्टे ट्यून विट मिट करकी अब अविलेबल है जैपके वेबसाइट के उपर और साथ में अपको माइए युनक्वाइन के बता आता हूँ कि फिलाल जो जयप पर प्राइस जल रहे है 3,87,000 प्राइस चल रहा है और युनिकॉइन का प्राइस अगर मैं देखो तो बाइंग प्राइस तो फॉर लाइक बता रहा है और सेलिंग प्रेस 3,20,000 मतलब क्या मजा के लगा रहा है यार लोगों ने मतलब बाय करने के लिए हमको 80,000 जादा देना पड़ रहे और सेल करने के लिए 80,000 कम और इंटरेशनल मार्केट के अगर मैं बात करता है तो अल्मूस्स 4,27,000 रुपीज का रेट चल रहा है अगर मैं प्रीव.com की बात करता है तो मतलब यार ठीक है आप लोग अगर कंपनी जादर मुझे जो लगता है आप इस पेस सेल ना करो तो बहतर है 80,000 रुपीज का डिफरेंस लगबग आसपा सार रहे तो क्यों अपना लॉस करवा रहे हो भाई लोग सेल ना करो बिलकुल निशिन दो करो होल्ड करो होल्ड करो में काफी फायता आपको मिनने वारा है तो इल्कुल भी पैनिक ना हो जो प्राइस में यह दीख रहे है तीन लाग 80,000 सेल क्यों कर रहे हो यार एक्शुल प्राइस चार लाग सप्ता विसादा चल रहा है तो आप देख सकते हो कितना बड़ा बड़ा डिफरेंस यहां पर अवलेबल है इंडियान मार्केट में जो के अभी सेल करें कोई मतलब नहीं है इसमें दुबाला रिपीट कर रहा हूं मैं अभी जादा इसलिए बोल रहा हूं कि मुझे बहुत से लोग पैनिक होकर सेल कर देते काफी लोग मुझे बता थे कैसर हम ने इतने लॉस में सेल कर दिया पता नहीं क्यों कर रहे है वो गबरा कॉइन बेस है हाडवार लेजर है दोने से जो अच्छा दिखता है उसको यूस करो वहापर स्टोर करो कॉइन बेस कर रहे है तो यूनिक एमिल आड़ी रखो यूनिक मुबाइल नमबर रखो सब कुछ उनिक उसको बनाओ ताकि हैकर से आप सेफ रह सके लेजर यूस कर रह क्रिप्टो करिंसी है यह अल्ड कॉइन भी है तो फिर आप लेजर नेवास लो उसमें जाहतर अल्ड कॉइन स्टोर होते हैं काफी अधर डिफरेंट टाइप से हैं और अगर आप सिर्फ विटकॉइन को स्टोर कर रहे हो तो प्रेजर लेलो तो दोनम से जो ठीक लगा आप पैनिक होकर सेल ना करो इस इंट्रेशनल रेट चेक कर लो प्रीव.com पर जाकर चेक करो जैपर उनकान पर जो रेट चल रहा है उसको भी चेक कर लो और जहां तक सवाल है कि जो लोग यह सूचने के सरा कर यह टोटल ही तीन मैने के बाद बंद हो जाएंगा कि आम मैने के जहां तक मुझे उमीद है जैपे कुछना कुछ सलुशन निकालेंगा बिकॉस इंका बिजनेस वेल सेटल है इंका बिजनेस और चल रहा है आप देख सकते हो कितना डिफ्रेंस के ओपर पैसा बंद है यह लोग कमार है मतलब अगर यहां से बाय करके वापिस यहां पर हो सेल भी कर सकते हैं तो एक चीस है तो इनका बिजनस दुबारा कंटीनु करने के लिए कुछ न कुछ वाक आउट जरूर करने वाले मुझे तो पुरी उमीद है कि वो कुछ न को सिस्टम लाएंगे या फिर गवर्रमेंट को फोर्स करें या और बिए को फोर्स करें यहां जो सर्विस प्रोवाइड कर रहें करने इंडियन मार्केट को वो सर्विस को कंटीनु कर सकें एंडियन मार्किक बड़ी अलग अलग नेश अहां पर आके अपना बिसिन्स करना चाहते है क्योंकि Indian मार्केट काफी बड़ा मार्केट है तो हर गो यही चाहेंगा जो इंडियन मार्केट में है तो उनको मौख़ा मिलना चाहिए तो अल्रडी जब पर जिनो कॉइन अविलेबल है हमारे लिए तो अब जो डिसीजन लेना है तो आप ले सकते हो जाए तक सवाल है अगर मैं बिटकोईन की बात करूँ तो बिटकोईन को देख सकते हो सपोर्ट लेवल के उपर है और डबल टॉप के डबल बॉटम के उपर है और फिलाल गिर रहा है दो एक तो रीजन है एशियन मार्केट यहने हमारा इंडियन जो काफी न्यूज दिया है पर काफी बड़ा एफेक्ट नहीं पड़ा है लेकिन यह सपोर्ट को होल करना काफी ज़रूरी है गाईस अगर यह सपोर्ट होल नहीं करता है तो बिटकोईन नीचे क्रैश हो जाएंगा कॉंट मार्केट के अगर बात करते हैं तो कॉंट मार्केट के आप देख सकते हो लगबख सब कुछ रैड में जैसे के दो तीन दिन पहले मार्केट काफी ग्रीन में था लोग मुझे मेसेज़़ कर रहे थे मैंने वीडियो में काफी बाता है कि यह कोई ग्रीन सिगनल नही नहीं मिल रहा है जो के लोग मुझे पूछ रहे थे कि अभी बाय करना है यह नहीं है तो अभी तक कोई भी green signal नहीं मिला है market में purchase करने के लिए market capitalization की बात कर तो 248 billion dollar का market capitalization है और 11 billion dollar dollar का volume है जो के बिल्कुल कम है बिल्कुल बद्दा नमजा कर रही है लोग अपने साहितना कम volume में और अगर बात करते हैं डॉमिनेस के बिटकॉइन सेम डॉमिनेस में बैटा हुआ है 45% के डॉमिनेस में लगबक सभी है single digit market में available कुछ-कुछ coin होंगे double digit के red में लेकिन ज्याद़ दर जो coins है वो single digit red में तो bitcoin का आप सिर्फ एक ही सियाग रखो अगर यह line तूर जाता है major support अगर तूर जाता है तो नीचे breakout होगा फिर panic selling नहीं करना है अगर आपने top पे buy किया होगा अगर आपने 10 लाग 11 लाग- Grit, like eight लाग जाफ सेवन लाग जी इतने भी भाय किया हो अगर आप loss में हों तो काई शेल ना करो, sell ना करो, hold कर के रखो उसकτε लेजर hardware wallet में store करके रख दो जम market recover होगा तब accept लाक लिए片 लाग होगा इस लाखो का loss कनने में से अच्चा है कि हम सी फिलाल काफी small तरीकी से गिर रहा है वंडे के चार्ट में अगर देखा जाए तो काफी market को hold करने की कोशिश कर रहा है उसके जो stage है यहां पर previous bull support जहां से लिया तो market ने वह stage पर यहां पर available है तो इसको hold कर रहा है पर अगर यह breakout होता है तो market यहां पर 0.47 पर आएंगा यह breakout होता है तो market यहां पर आएंगा 0.35 पर और लास्ट जो ट्रेंड लाइन सपोट हो 0.28 है जो के मैं वेट कर रहा हूँ अगर इस पोशिशन पर आ जाएंगा तो मैं मेरा पूरा bitcoin इस इतने में ट्रांसवर करता तो फिलाद जो market का स्थिति है वो काफी bad है काफी खराब है कुछ खास नहीं दिख रहा है market में बताने के लिए क्योंकि से वही condition है तो मैं आप सब इसे यही बोलूँ है कि आप टाइम वेस्ट ना करो टेक्निकल अनलेसिस का सीरीज पूरा बता दिया हूँ कुछ पार्ट स है सीख लो इतना टाइम पर मार्केट को दिन बर वही बहुत सो लग मुझे पैसेच कर रहे हैं हर पाथ से दस मेंट को बिटकॉन को प्राइस को चेक कर रहा हूँ यार पैनिक ना हो आपने पैसा इन्वेस्ट किया ठीक है वेल गूड होल्ड करो पेशेंस बनाया को क्रिप रहा है तो इसमें फोकस करो और खास तो उन लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जो लोगों ने जॉप छोड़ दिया है तो टेखनी के लिए से सीख लो परना दूपरा इंटर्व्यू के लिए जाना पड़ेगा पहले ही इंडिया में 31 मिलियन जॉप्स यानि 31 मिलियन रहे तो भाई हमको तो मिलना बड़ी मुश्किल हो जाएगा तो मदा कर रहो है किसको जॉप करने की ज़रूत नहीं आप टेखनी करने से सीख लो फॉरेक्स में भी काफ़ अच्छे इंकम आप कर सकते है अनुवा दिन के लिए मैं कुशिश करो फॉरेक्स के ऊपर वीडिय लेकिन इंक्रीस होंगा तो वो देखकर अच्छा मिलता है ताकि और भी लोगों तक हम पहुश सके क्योंकि यहां पर मेरा फोकस है कि मैं फ्री में आपको टेखनी के अनले से सिखा हूँ और तीनो मार्कट में आपका कवर अप कर वाओ कि आप हर जगा कही पर भी जाओ तो